Suppose करो एक charge particle magnetic field के साथ angle क्या बनाता है theta velocity vector theta angle 90 नहीं है तो साफ पता लग रहे है कि particle की motion क्या होगी helical होगी हमने और change कर दिया पिछले helical path में magnetic field प्रेजन था electric field 0 था इस बार मैंने electric field भी लगा दिया in the direction of magnetic field EBA, BBA अब वर्टिकल में कोई change नहीं क्योंकि electric field कहां लगाया जा रहा है x पे तो वर्टिकल विलोस्टी वी साइम theta थी वो तो अपना वही काम करेगी तो पार्टिकल सरकल में घूमेगा और आगे भी जाएगा पर जो आगे जाएगा अब वो constant velocity से नहीं जाएगा क्योंकि यहां पर क्या प्रजेंट है electric field, electric field particle को क्या करवाएगी accelerate electric field particle को क्या करवादेगी accelerate acceleration का मतलब velocity का क्या होना, increase होना अब होगा क्या जैसे यह देखो, यह particle यहां से start हुआ पहले यहां लैंड कर रहा था पर अब उसकी यहां जाने की velocity बढ़ गई electric field accelerate करवाएगी तो particle start यहां से होगा end थोड़ा दूर होगा अब acceleration का मतलब velocity का continuously बढ़ना V cos theta पहले 1, F2, F3, F4, F5 तो यानि की particle start यहां से होगा फिर next pitch बढ़ती जा रही है पिछ और बढ़ गई तो यानि की इसका जो diagram बनेगा इसका जो diagram बनाना चाहिए मुझे वो ऐसा बनाना चाहिए देखो तो अगर यह मान लो magnetic field है ठीक, मान लो यह magnetic field है और suppose यह V vector है ठीक है और यह angle theta है इस बार यहां पर electric field है तो देखो helical ऐसे बनेगा यहां से start हुए pitch बढ़ती जा रही है क्योंकि यहां की velocity बढ़ रही है तो यह distance हर circle में बढ़ता बढ़ता जाएगा इसलिए यहां पर क्या लिखा गया कि by changing इसके अंदर E और B के parallel है तो pitch will increase sufficient